Welcome back, नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है हिंदी साहित्य में। आज हम देखेंगे वाक्यांशों के लिए एक शब्द या फिर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यह कहा जाता है। और यह यूपी pcs जो कराती है aro aro का एग्ज़ाम जो कि 11 फरवरी को होने वाला है, उसके लिए ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, क्योंकि वहाँ पे छह चीज़ें आती हैं, जैसे कि विलोम हो गया, पर्यायवाची हो गया, वाक्यांशों के लिए एक शब्द हो गया, वर्तनी शुद्धि हो गया, आ, आपकी जो ये चीज़ें आती हैं उन्हीं में से एक आज है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, विशेषण विशेष भी आता है आपका। तो जो चीज़ें वहाँ पे छह पार्ट आते हैं, छहों को हम देखेंगे। लेकिन याद रखें कि यह आगामी यूपी police के लिए भी important है और आगामी किसी भी एग्जाम में जहाँ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आएगा हिंदी से जुड़ा हुआ, सभी के लिए important है। चीज़ें तो वहीं रहती हैं। तो आप नए हैं या पुराने हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कीजिए और टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी लाभकारी होगा। आइए देखते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जो सदा से चलता आ रहा है, अनवरत, जो आगे की न सोचता है, अदूरदर्शी। देखिए थोड़ा सा मतलब एक लय में चलेंगे, तेज भी चल सकते हैं ना, हम बहुत तेज चलते हैं ना बहुत धीमा चलते हैं, हम मीडियम में चलते हैं। धरती और आकाश के बीच का स्थान अंतरिक्ष होता है, जिस पर आक्रमण न किया गया हो अनाक्रांत, जो जीता न जा सके अज्ञेय, अज्ञेय कवि भी है हिंदी में, जिसके पास कुछ न हो अकिंचन, जो कानून के विरुद्ध हो अवैध, जो समय पर न हो असामयिक, जो गिना न जा सके अनगिनत, जिसके समान दूसरा न हो अद्वितीय, जिसका खंडन न हो सके उसको कहते हैं अकाट्य। उसको क्या कहते हैं? जिसका खंडन ना हो सके, इसको हम बड़ा कर लेते हैं, अकाट्य। जिसकी सीमा ना हो असीम, जो दिया ना जा सके अदेय, जो मानव के योग्य ना हो अमानुषिक, जिसे अधिकार दिया गया हो अधिकृत, जारी किया गया आधिकारिक आदेश अध्यादेश, अध्यादेश बहुत आपने सुना होगा, तो जारी किया गया आधिकारिक आदेश अध्यादेश। वर्षा का अभाव अनावृष्टि, जिस पर निर्णय न हुआ हो अनिर्णित, जिस पर अनुग्रह किया गया हो अनुग्रहित, जो हिसाब किताब की जांच करता हो अंकेक्षक, जिसकी परिभाषा देना संभव न हो अपरिभाषित, सीमा का उल्लंघन करना अतिक्रमण, जो पहले कभी न सुना गया हो अश्रुत, जो पहले कभी न सुना गया हो, जो पहले कभी न हुआ हो अभूतपूर्व। <laughs> लेकिन जो कभी आ, जो पहले कभी नहीं सुना गया है अश्रुतपूर्व, जिसमें सामर्थ्य नहीं है असमर्थ, जिसकी आशा न की जाए अप्रत्याशित, जिसे भेदा या फिर तोड़ा न जा सके अभेद्य, आग से झुलसा हुआ अनलद अनलदग, जिसकी कल्पना न की जा सके अकल्पनीय, जो कहा ना जा सके अकथनीय, जो खाया ना जा सके अखाद्य, जिसका जन्म पहले हुआ हो अग्रज, आगे का विचार रख, आगे का विचार करने वाला अग्र सोचो।
हो सकता है कि यहाँ पे एक आध परसेंट त्रुटियाँ भी आपको दिखने को मिले, क्योंकि वह हर जगह होता है। आ, मतलब कि उतनी संभावनाएँ तो होती ही हैं, कोई भी कहीं पे भी हो, लेकिन यहाँ पे पूरा हंड्रेड परसेंट सही रखने का प्रयास किया गया है। हो सकता है कि वाचन में कभी-कभी दिक्कत हो जाता है कि वाचन कोई भी करे तो मुँह से गलत निकल जाए, तो आप कमेंट करके ज़रूर बाद में बता दीजिएगा कि सर यहाँ पे आपने यह नहीं यह होना चाहिए, आपने गलत किया। लेकिन अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट सही चीज़ें आपके सामने पेश की जा रही हैं, इतना विश्वास बनाए रखिए। जो सबसे आगे रहता हो अग्रणी, जो नेत्रों से दिखाई न दे अगोचर, जो इंद्रियों से परे हो अगोचर, जो खाली न जाए अचूक, जिसकी चिंता न हो सकती अचिंत्य, जो छूने योग्य न हो अछूत, जो छुआ न गया हो अछूता, जो बूढ़ा न हो अजर, जिसका कोई शत्रु उत्पन्न न हुआ अजात शत्रु। आपने सुना है ना, एक इतिहास में हुआ था राजा, आपको कमेंट के माध्यम से बताना है कि वह किस वंश का शासक था अजात शत्रु। जो कुछ नहीं जानता हो अज्ञ, जो मापा न जा सके, जो मापा न जा सके अपरिमेय, जो आंखों के सामने न हो अप्रत्यक्ष या फिर परोक्ष, और परोक्ष का जो विलोम होता है वो प्रत्यक्ष होता है, अप्रत्यक्ष का प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष का पर्यायवाची ही परोक्ष है। अप्रत्यक्ष या परोक्ष एक ही चीज़ है जो आंखों के सामने न हो, जो पूरा या भरा हुआ ना हो अपूर्ण, जिसकी अपेक्षा या उम्मीद हो अपेक्षित, अभिनय करने वाला पुरुष अभिनेता, अभिनय करने वाली स्त्री अभिनेत्री, जो किसी की ओर मुँह किए हो मुँह किए हुए हो अभिमुख, जिसका जन्म उच्च कुल में हुआ हो अभिजात, किसी कार्य को बार बार करना अभ्यास, भली प्रकार से सीखा हुआ अभ्यास, किसी वस्तु का भीतरी भाग अभ्यंतर, किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा अभिप्सा, जो कभी मृत्यु को प्राप्त न हो अमर, जो अल्प यानी कम जानता हो अल्पज्ञ, जो इस लोक का न हो अलौकिक, जो कम बोलता हो अल्पभाषी, शरीर का कोई भाग अवयव, जो साधा न जा सके असाध्य, अच्छा बुरा समझने की शक्ति का अभाव अविवेक, जिसमें शक्ति नहीं है अशक्त, न हो सकने वाला अशक्य या फिर असंभव, जो शोक करने योग्य नहीं है अशोच्य, फेंक कर चलाया जाने वाला हथियार अस्त्र, किसी प्राणी को न मारना अहिंसा, अंडे से जन्म लेने वाला अंडज कहलाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। बहुत है इसीलिए हम थोड़ा सा तेज चलें, कोई आपको दिक्कत तो होनी नहीं चाहिए। आप आ, देख ही लेंगे, सुन लेंगे, इतना भी तेज नहीं कि ना समझ में आए। जिसका जन्म छोटी जाति में हुआ हो, छोटी या फिर अंत्य, तो उसे कहते हैं अंत्यज। अंत्यज, जिस अंत्यज, ठीक, जिसका जन्म अंत्यज और कैसे लिखा गया है यह भी देख लीजिए, वर्तनी शुद्धि में काम आएगा। जिसका जन्म अनु यानी पीछे हुआ हो अनु, जो पहले कभी ना हुआ हो अभूतपूर्व, जो बीत चुका है अतीत, जिसके कुल का पता ना हो, जिसके कुल का पता ज्ञान ना हो अज्ञात कुल, जो अपनी बात से न टले अटल, जो अटल बिहारी वाजपेयी थे अटल लगा था तो वहीं, जो न टूटने वाला हो अटूट, जो अपनी जगह से न डिगे अडिग, जिसके आने की तिथि ज्ञात न हो अतिथि, उसी को तो कहते हैं गेस्ट।
जो सबके मन की जानता हो अंतर्यामी, आवश्यकता से अधिक वर्षा अतिवृष्टि, किसी बात या कथन को बढ़ा चढ़ाकर कहना अतिशयोक्ति, जो बीत गया है अतीत, इंद्रियों की पहुँच से बाहर अतीन्द्रिय, जिसकी तुलना न की जा सके अतुलनीय, जो दबाया न जा सके अदम्य, देखा जो देखा न जा सके अदृश्य, जिसके समान दूसरा न हो अद्वितीय। क्या है? अद्वितीय, अद्वितीय। अब इधर देखते हैं ये अक्षरों से, इतिहास को जानने वाला इतिहासज्ञ, <laughs> दूसरों की उन्नति को न देख सकना ईर्ष्या, और ईर्ष्या कैसे लिखा गया है यह भी देख लीजिए, मतलब सबका देख लीजिए, वर्तनी शुद्धि में काम आ जाएगा। पूरब और उत्तर के बीच की दिशा ईशान, और बाकी भी आएगा। इंद्रियों को वश में करने वाला इंद्रियाजीत, इंद्रियजीत, जो इंद्रियों के ज्ञान के बाहर हो इंद्रियातीत, इंद्रियों के ज्ञान के बाहर हो तो इंद्रियातीत, इंद्रियों को वश में करने वाला या इंद्रियों को जीतने वाला इंद्रिय जीत। किसी चीज या बात की इच्छा रखने वाला इच्छुक, किन्हीं घटनाओं का कालक्रम से किया गया वृत्त इतिवृत्ति। पर्वत के पास की भूमि, यह कई बार पूछा जाता है, पर्वत के पास की भूमि यानी कि जो उसके पास के नीचे की भूमि होती है उपत्यका, सूर्योदय से पहले का समय उषा काल, जो भूमि उपजाऊ हो उर्वरा, जिस भूमि में कुछ पैदा ना होता हो ऊसर, हम क्या कहते हैं ना कि ऊसर है, बंजर है। ऊपर की ओर जाने वाला ऊर्ध्वगामी, जो छाती के बल चलता हो उदग या फिर सर्व, जिसकी उपमा दी जाए उपमेय, जिससे उपमा दी जाए उपमान, उपमेय में उपमान का कई बार आपने सुना होगा अलंकारों में, तो उपमा जिसकी उपमा दी जाएगी वह उपमेय हो जाएगा, जिससे उपमा दी जाएगी वह उपमान हो जाएगा। जिसका मन उदार हो उदार मना, जिसका मन महान हो महामना। <laughs> महामना मदन मोहन मालवीय का आपने नाम सुना होगा, तो उनका मन महान था। जिसका हृदय उदार हो उदार हृदय, ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त, जिसका उल्लेख किया गया हो उल्लिखित, जो धरती फोड़कर जन्मता हो उद्भिज, जो उद्धार करता है उद्धारक, जो किसी नियम को न माने उच्छृंखल, जिसने ऋण ऋण चुका दिया हो उऋण, वह वस्तु जिसका उत्पादन हुआ हो उत्पाद, सूर्य जिस पर्वत के पीछे निकलता है उदयाचल, जिस पर उपकार किया गया हो उपकृत। अब देखते हैं ए और ऐसे, ए ऐ ऐ, इधर कुछ छूटा है, इधर भी तो छूटा है भाई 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 की सरकार। इधर देखते हैं आ से, जो अपने पैरों पर खड़ा हो आत्मनिर्भर, अपराधों से संबंधित आपराधिक, आभार मानने वाला आभारी, आयोजन करने वाला व्यक्ति आयोजक, धन से संबंध रखने वाला आर्थिक, अकस्मात घटित होने वाला आकस्मिक, अपने प्राण आप लेने वाला आत्मघाती, दूसरों के हित में अपने आप को संकट में डालना आत्मोत्सर्ग का हाँ आत्मोत्सर्ग आत्मोत्सर्ग, जो जन्म लेते ही गिर या मर गया हो, आदंडपात। सर्वप्रथम मत को प्रवर्तित करने वाला आदि प्रवर्तक, आदि से अंत तक आद्योपांत मतलब आदि और अंत दोनों। देश विदेश, देश में विदेश से माल आने की क्रिया, आयात आयात मतलब बाहर से दूसरे देश से अपने देश में आएगा और अपने देश से दूसरे देश में जाएगा तो निर्यात। गुण दोषों का विवेचन करने वाला आलोचक, जैसे आपने हिंदी में रामचंद्र शुक्ल को सुना होगा, सबसे बड़े आलोचक माने जाते हैं। ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, जिसकी बाही यानी जनु यानी घुटना तक पहुंचती हो, जिसकी बाही जनु यानी घुटना तक पहुंचती हो, उसे कहा जाता है अजानुबाहु। अग्नि से उत्पन्न अग्नि से उत्पन्न अग्नि सा अग्नि, आशा से अतीत आशातीत, जो आदर करने योग्य हो आदरणीय उसे कहते हैं। आदर करने योग्य को क्या कहते हैं? आदरणीय, ठीक है। यहाँ तक हमने सुना था, सूर्य जिस पर्वत के पीछे है उसे उदयाचल, जिस पर उपकार किया गया हो उपकृत। अब ए और ऐसे देखते हैं, किसी एक पक्ष से संबंधित एक पक्षी, इंद्रियों से संबंधित ऐन्द्रिक, इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक, जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो ऐच्छिक, जिसका चित्त एक जगह स्थित हो एकाग्रचित, जिस पर किसी अन्य को कुछ अधिकार न हो एकाधिकार, जो एक दिन में एक बार भोजन करता हो एकाहारी, जो फल खाता हो फलाहारी, जो मांस खाता हो मांसाहारी, जो साग सब्जी केवल खाता है शाकाहारी, जो दोनों खाता है सर्वाहारी। <laughs> इस लोक से संबंधित अलौकिक। अब आगे देखते हैं, ब्लर कैसे हो गया? ब्लर है लेकिन दिक्कत की बात नहीं है, समझ में आ जाएगा, ठीक है, दिक्कत की बात नहीं है। ये ब्लर है थोड़ा सा, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा, आप सुनते रहिए, ठीक है, आप सुनिए, दिक्कत कोई नहीं होगा और वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। अपनी विवाहित पत्नी से उत्पन्न पुत्र औरस होता है, ठीक है, यानी पुत्र हो गया। उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाला औपचारिक, यहाँ पे औपचारिक है। पर ब्रह्म का सूचक जो शब्द, ओ शब्द ब्रह्म का, पर ब्रह्म का सूचक ओ शब्द क्या कहलाएगा? ओंकार। जिसका उच्चारण ओठ से हो उसे ओष्ठस्य कहते हैं, ओष्ठस्य। जो कल्पना से परे हो अकल्पनातीत, जो कल्पना से परे हो अकल्पनातीत हो जाएगा। और कार्य करने वाला व्यक्ति कार्यकर्ता हो जाता है। पद, उम्र आदि विचार से औरों से अपेक्षाकृत छोटा कनिष्ठ कहलाता है। ठीक अपने कम, ठीक अपने क्रम से आया हुआ क्रमागत, जो केंद्र की ओर उन्मुख हो उसे केंद्राभिमुख कहते हैं। क्रम के अनुसार को क्रमानुसार कहते हैं। धन का देवता कुबेर को कहा जाता है। कुंती का पुत्र कुंती हो जाएगा यहाँ पे, कुंती का पुत्र कौनते हो जाएगा। राजनीतिज्ञों एवं राजदूतों की कला कूटनीति हो जाएगी। क्षमा पाने योग्य क्षम्य हो जाएगा। दोस्तों हमने इसको बिल्कुल साफ पीडीएफ बनाने की कोशिश की, लेकिन थोड़ा सा ब्लर हुआ, इसके लिए हम क्या है, <laughs> हम थोड़े से निराश हैं, लेकिन बाकी सब सही है। एक आध पेज आ जाता है, अब तो इतना आप समझ सकते हैं। कोशिश कोई भी नहीं करेगा कि आपको स्पष्ट ना दिखाएँ, लेकिन स्पष्ट दिखाने की कोशिश, इसके लिए माफ़ी चाहते हैं। फिर भी आप थोड़ा सा कष्ट करके देख लीजिए। क्षण भर में नष्ट होने वाला क्षणभंगुर, जो कान को कटु लगे कर्ण कटु, मतलब बाँझ के निकाल से देखेंगे ना दिखा जाएगा। अपने कर्तव्य का निर्णय न कर सकने वाला किंग कर्तव्य विमूढ़, जो कटु बोलता है कटुभाषी, किसी के उपकार को न मानने वाला कृतघ्न कहलाता है। जो कहा गया है वह कथित है, जो कहने योग्य है वह कथ्य या कथनीय है, जो कला जानता हो उसे कलाविद या फिर कलाकार कहते हैं, जो अच्छे कुल में उत्पन्न हुआ कुलीन है। बेलो आदि से घिरा हुआ सुरम्य स्थान को कुंज कहा जाता है। जो किए गए उपकार को जानता है या फिर मानता है उसे कृतज्ञ कहते हैं, जो नहीं मानता उसे कृतघ्न कहते हैं। तो कृतज्ञ और कृतज्ञ, कृतज्ञ और कृतघ्न में अंतर भी देखिएगा। जिसे बाह्य जगत का ज्ञान न हो कूपमंडूक, किसी की कृपा से पूरी तरह संतुष्ट या कृतार्थ, मतलब कि किसी की कृपा से पूरी तरह संतुष्ट को कृतार्थ कहते हैं एक शब्द में। जिसकी बुद्धि कुछ के अग्र यानी नोक की तरह तेज हो उसे कहते हैं कुशाग्र बुद्धि। जो पुरुष कविता रचता हो कवि हो गया, जो जो स्त्री कविता रचती हो कवयित्री हो गया। कई बार इसका वर्तनी शुद्धि में पूछा जाता है, तो याद रखिए कवयित्री, कवयित्री छोटी की मात्रा फिर बड़ी की मात्रा। वह बात जो जनसाधारण में चली आ रही है उसे किंवदंती कहते हैं, जिससे क्रय किया गया हो उसे कृत कहते हैं, जिसका हाथ बहुत तेज चलता हो उसे क्षिप्रहस्त कहते हैं, भूख से व्याकुल को क्षुधातुर कहते हैं। होता है ना क्षुधा, क्षुधा, क्षुधा है, भूख है, क्या है, हम्म, क्षुधा है, भूत है, भूत नहीं, धू। अब देखते हैं इधर ख से, ठीक है। ऐसा ग्रहण जिसमें सूर्य या फिर चंद्र का पूरा बिंब ढक जाए उसे खग्रास कहते हैं। जो सदैव हाथ से खड्ग लिए रहता हो, हाथ में खड्ग लिए रहता है उसे कहते हैं खड्गहस्त, खड्ग, खड्ग हस्त, ठीक है। जो हमेशा हाथ में खड्ग लिए है उसे खड्ग हस्त कहते हैं। खाने योग्य पदार्थ को खाद्य कहते हैं। जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो उसे खंडित कहते हैं। वह नायिका जिसका पति रात को किसी अन्य स्त्री के पास रहकर प्रातः उसके पास आता है उसे खंडिता कहते हैं। वह नायिका मतलब ये तो क्राइम हो गया, क्राइम, क्राइम वाला काम कर दे रहा है। वह नायिका जिसका पति रात को किसी अन्य स्त्री के पास रहकर प्रातः उसके पास आता हो तो खंडिता, तब कहा जाता है। ऐसा जो अंदर से खाली हो, खोखला <laughs> ऐसा करना चाहिए? आप बताइए क्या सही है? नहीं सही है ना। ऐसा जो अंदर खाली, अंदर से खाली हो उसे खोखला कहते हैं। गृह या फिर घर में बसा कर रहने वाला गृहस्थ होता है। रात और संध्या के बीच का समय गोधूली कहलाता है। जो छिपाने योग्य है गोपनीय। गगन यानी आकाश चूमने वाला गगन चुम्मी, जो बीत चुका है उसे गत कहते हैं। गणित शास्त्र के जानकार को गणितज्ञ कहते हैं। जो गाँव से संबंधित है ग्रामीण कहते हैं। पृथ्वी की वह शक्ति जो सभी चीज़ों को अपनी ओर खींचती हो गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। जो कानून के विरुद्ध हो गैर कानूनी। बहुत सी घटनाओं का सिलसिला घटनावली या फिर घटनाक्रम कहलाता है। घृणा करने योग्य घृणास्पद कहलाता है। किसी के इर्द गिर्द घेरा डालने की क्रिया घेराबंदी कहलाती है। जिसकी घोषणा की गई हो उसे घोषित कहते हैं। च से देखते हैं। जिसके शिखर या सिर पर चंद्र हो चंद्रशेखर कहते हैं। चार राहों वाला चौराहा हो जाता है, तीन राहों वाला तिराहा हो जाता है। जिसके हाथ में चक्र हो उसे चक्रपाणि कहते हैं। जिसके चार पैर हो चतुष्पद कहते हैं। अधिक अधिक दिनों तक जीने वाला को चिरंजीवी कहते हैं। हीरो भी एक है। जो चिरकाल तक बना रहे चिरस्थायी, चेतन स्वभाव की माया चिद्विलास, जिसका चिंतन किया जाना चाहिए चिंतनीय, करुण स्वर में चिल्लाना चित्कार, चारों ओर की सीमा चौहद्दी। तो चित्कार को याद रखिएगा कि करुण रस में मतलब रो के थोड़ा चिल्लाएँगे तो चित्कार कहेंगे। जिस पर चिन्ह लगाया गया हो उसे चिन्हित कहते हैं। क्या कहते हैं? चिन्हित। आगे देखते हैं, जो चर्चा का विषय हो उसे चर्चित कहते हैं। किसी वस्तु का चौथा भाग चतुर्थ चतुर्थांश, जो अपने स्थान से डिग गया हो उसे च्युत कहते हैं। च्युत, आधा चा फिर यह फिर यू. जिसे चार भुजाएँ हो चतुर्भुज कहते हैं। महीने के किसी पक्ष की चौथी तिथि को चतुर्थी कहते हैं। बरसात के चार महीने को चतुर्मास कहते हैं। चार वेदों को जानने वाला चतुर्वेदी, तीन वेदों को त्रिवेदी, दो वेदों को द्विवेदी। जिसके चूड़ा पर चंद्र रहे उसे चंद्रचूड़ कहते हैं। जो चंद्र धारण करता हो उसे चंद्रधरी कहते हैं। क्या कहते हैं? चंद्रधरी। एक तरफ का देख लेते हैं, फिर दूसरी तरफ का देखते हैं। बड़ा करते हैं, कर देते हैं बड़ा। क्या कर देते हैं? बड़ा। और बड़ा, और बड़ा कर दो, और बड़ा नहीं बस कर दो, नहीं तो बाहर चला जाएगा। सेना का रहने का स्थान छावनी है, छात्रों के रहने का स्थान छात्रावास है, दूसरों के दोषों को खोजना छिंद्रान्वेषण है, छह महीने के समय से संबंधित छमाही है और वार्षिक है, साल भर का या सालाना। जो जन्म से अंधा उसे जन्मांध कहते हैं, जो जरायु यानी कि गर्भ की थैली से जन्मता है उसे जरायुज कहते हैं, जल से जन्म लेने वाला को जलज, जो यान में, जो यान जल में रहने वाला जीव जंतु है उसे कहते हैं जलचर। जीने की इच्छा जिजीविषा, इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय, किसी भी बात को जानने की इच्छा जिज्ञासा, जो जानने का इच्छुक है जिज्ञासु, जीतने की इच्छा जिगीषा, जिगीषा याद रखिए, जीतने की इच्छा। झूठ बोलने वाला झूठा, अपनी झक या धुन में मस्त रहने वाला झक्की, सुना होगा ना, ये बड़ा झक्की है, वो बड़ा झक्की है। झमेला करने वाला झमेलिया, कांटेदार झाड़ियों का समूह झाड़ झंकार, छी छी नहीं, झीझी की तेज आवाज करने वाला झिंगूर, सिक्के ढालने का कारखाना टकसाल, मूल बातों को संक्षेप में लिखना टिप्पणी, टाइप करने की कला टंकण, लगातार घंटा बजने से होने वाला शब्द टनाटन, हाँ सुना होगा ना, टन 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 टना टन टन घंटी बोले। चारों ओर जल से घिरा हुआ टापू, चारों ओर से जल से घिरा हुआ भाग टापू, किसी ग्रंथ या रचना की टीका करने वाला टीकाकार, किराए पर चलने वाली मोटर गाड़ी को कहते हैं टैक्सी।
टैक्सी पे आप जाते होंगे तो किराया तो देते होंगे। ठक ठक करने वाला बर्तन ठठेरा, ठन ठन की आवाज़ ठनका, ठूस कर भरा हुआ ठसा ठस, दिन रात ठाड़े यानी खड़े रहने वाला ठाड़ेश्वरी, टीक ठीका लेने वाला ठेकेदार होता है, डाका मारने वाला डकैत होता है, जो स्थल या जल के दो बड़े खंडों को मिलाता है उसे जल डमरू मध्य कहते हैं, डमरू मध्य कहते हैं। पत्रों आदि को दूरस्थ स्थानों पर पहुंचाने वाली सेवा डाक सेवा है। ढिंढोरा पीटने वाला ढिंढोरिया है। ढालने का काम ढलाई होता है। जो तर्क योग्य हो उसे तार्किक, तैरने की इच्छा तितीर्षा, देखिए तितीर्षा होता है। बाकी आप इन शब्दों को भी देखते हुए चले कि कैसा लिखा गया है, और वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए और सब्सक्राइब भी कीजिए चैनल को। एक व्यक्ति द्वारा चलाई जाने वाली शासन प्रणाली तानाशाही है, जो तर्क के आधार पर सही सिद्ध हो तर्क संगत है। तीन वेदों को जानने वाला त्रिवेदी, तीनों कालों को देखने वाला त्रिकालदर्शी, जो तीन गुणों सत्व गुण, राजगुण, तम गुण से परे हो उसे त्रिगुणातीत कहते हैं। जहाँ पे तीत लग जाता है, तीत लग जाता है, अतीत लग जाता है, वो मतलब परे हो जाता है। कुछ निश्चित लंबाई का कपड़ा थान, police की बड़ी चौकी थाना, थाने का प्रधान अधिकारी थानेदार, किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु को कहा जाता है धाती या फिर धरोहर या फिर अमानत। विवाह के पश्चात वधु का ससुराल में दूसरी बार आना द्विरागमन। द्विरागमन। गोद लिया हुआ पुत्र दत्तक पुत्र कहलाता है, जो दिया जा सके उसे देय कहते हैं। स्त्री पुरुष का जोड़ा यानी पति पत्नी का जोड़ा दंपत्ति कहलाता है। दंड दिए जाने योग्य को दंडनीय कहा जाता है। जिसके हाथ में शूल हो उसे शूलपाणी या फिर शिव कहा जाता है। जो शिव की उपासना करता है उसे शैव कहते हैं। जो सुनने योग्य है उसे श्रोताव्य या फिर श्रवणीय कहते हैं। जो सुनने में मधुर है उसे श्रुति मधुर कहते हैं। जो सुनने में कटु है उसे श्रुति कटु कहते हैं। छह कोने वाली आकृति षटकोण, छह छह महीने पर होने वाला साढ़ मासिक, याद रखिए। संगीत के छह राग षटराग, छह मुँहों वाला षडमुख या फिर षडानन कहते हैं। दसानन कहते थे रावण को, छह दस मुँह वाला, अब और छह मुँह वाले को षडानन कहते हैं या फिर षड षडमुख। सोलह वर्ष की लड़की को षोडशी कहते हैं। एक ही जाति का सजाति जहाँ अनेक नदियों का संगम हो उसे संगम कहते हैं, जैसे कि प्रयाग, इलाहाबाद। जो संगीत जानता है संगीतज्ञ, एक ही समय में उत्पन्न होने वाला समकालिक, जो सबको एक समान देखता है समदर्शी, जिसका आचार अच्छा हो सदाचारी, सब कालों में होने वाला सर्वकालिक, सब देशों से संबंध सार्वदेशिक, समस्त पृथ्वी से संबंध रखने वाला सार्वभौमिक, साहित्य से संबंधित साहित्यिक, जो अक्षर पढ़ना लिखना जानता है साक्षर, सिंह का बच्चा सिंह शावक, सुंदर हृदय वाला सुहृदय, जिनकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव, सुग्रीव सुंदर हो उसे सुग्रीव कहा जाता है। स्वेद या पसीने से उत्पन्न होने वाला स्वेदज, जो स्मरण करने योग्य हो स्मरणीय या फिर स्तरमतव्य कहते हैं। स्तरमतव्य किसी काम में दूसरों से बढ़ने की इच्छा स्पर्धा कहलाती है, और पॉजिटिव स्पर्धा बड़ी अच्छी चीज़ है, जलन लेकिन नहीं होना चाहिए।
<coughs> सॉरी, जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का हो उसे स्त्रैण कहते हैं। जो स्वयं उत्पन्न हुआ उसे स्वयंभू कहते हैं। अपना हित चाहने वाला स्वार्थी कहलाता है। हाथ का लिखा हुआ हस्तलिखित कहलाता है। दूसरे के हाथ में गया हुआ हस्तांतरित कहलाता है। हृदय को विदीर्ण करने वाला हृदय विदारक कहलाता है। और मिठाई बनाने और बेचने वाला हलवाई कहलाता है। हंस के समान सुंदर मंद गति से चलने वाली स्त्री हंसगामिनी कहलाती है। हिंद की भाषा हिंदी कहलाती है। भलाई की इच्छा रखने वाला हितैषी, अगहन और पूस में पड़ने वाली ऋतु को हेमंत कहते हैं। जो दूसरों की हत्या करता है उसे हत्यारा कहते हैं। हत्यारा तो सबको पता होगा, हत्यारा भला ना पता हो, ये कैसे हो सकता है। अब देखते हैं कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए विगत वर्षों के वाक्यांशों के लिए, यानी अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का कुछ प्रश्न। देखिए, जिसे उत्तर भी यहीं पे दिया है तो हम सीधे answer बताते हुए चलेंगे। ऐसा नहीं कि आपके सामने चार विकल्प है, देखिए सवाल लगाइए, आपको चार सेकंड का समय है, answer लगाइए, इतना हम लोगों के पास समय नहीं, फटाफट करते हैं। और answer हमें इसलिए भी लगाना चाहिए कि जो सही वाक्य है उसको, उसका सीधे, वह सीधे हमारे दिमाग में चला जाए। मतलब भले ही याद न रहे, लेकिन जब सही चीज़ें जाएंगी परीक्षा वगैरह में, आ, हमें सब कॉन्शियस माइंड से वह निकल के आ जाता है। कभी-कभी लगता है ना पता तो नहीं है, लेकिन जहाँ तक हमें पता नहीं क्यों हमारा दिमाग उसी पे जा रहा है, तो बहुत बार अधिकतर जिस पे पहली बार दिमाग जाता है वो सही हो जाता है। तो नहीं आ रहा है तो जो जिसको दिमाग कहे, जो पहली बार देखने के बाद जो दिमाग में आया उसी पे answer लगाना चाहिए, यदि आप उसको लगा रहे हैं तो। जिसे किसी वस्तु की स्पृहा न हो के लिए शब्द होगा आपका निष्प्रिय। जिसकी पूर्व से कोई आशा न हो उसे कहा जाता है अप्रत्याशित। अप्रत्याशित कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की अंगुली को कहते हैं क्या? अनामिका। ये बहुत सा गलत लिखा है, वर्तनी शुद्धि भी। जिसके पेट में माँ ने रस्सी यानी दाम बांध दी हो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है दामोदर। उसे कहा जाता है दामोदर। पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए क्या होगा? अनुगामी होगा। जिसके हृदय पर आघात हुआ हो वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? मर्माहत होगा। जो अपने पद से हटाया गया हो उसके लिए उपयुक्त पद क्या होगा? पदच्युत। जिसकी कोई कीमत न हो उसको कहेंगे, क्या कहेंगे? उसको अमूल्य कहेंगे कि उसका कोई मूल्य नहीं है, कोई कीमत नहीं है। और कीमत होगी, मूल्यवान हो, मूल्य वाला होगा तो मूल्यवान कहेंगे। थोड़ा नफा तुला भोजन करने वाला को कहते हैं मिताहारी। गुरु के समीप रहकर अध्ययन करने वाले को क्या कहते हैं? अंतेवासी। पति युक्ता स्त्री को एक शब्द में क्या कहते हैं? सधवा।
पति नहीं है जिसका उसको कहते हैं विधवा। जिसकी पत्नी मर गई उसे कहते हैं बेधुर। झगड़ा लगाने वाला मनुष्य क्या हो जाएगा? नारद। देखते ही हम बहुत बार धारावाहिक में देखे होंगे आपने। तिलक लगाने के, किस, के किसी अन्न का प्रयोग करना को क्या कहा जाता है? अक्षत। और अक्षत के रूप में किसका नाम आता है? चावल का। जिसका जन्म छोटी जाति यानी निचले वर्ण में हुआ हो उसे क्या कहते हैं? अंत्यज। हमने पढ़ा भी। महल के भीतरी भाग को किसी महल के भीतरी भाग को किसी शब्द में जानते हो? <laughs> महल के भीतरी भाग को एक शब्द में क्या कहते हैं? यही इसका यही मतलब है, तो उसे अंतःपुर कहा जाता है। बहुत अधिक बोलने वाले को क्या कहते हैं? वाचाल। बहुत कम बोलने वाले को मितभाषी। जिसके सिर पर चंद्र हो उसे कहा जाता है चंद्रशेखर। का चंद्रशेखर। जिसके सिर पर चंद्र हो, जिसके सिर पे चंद्र हो वह हो जाता है चंद्रशेखर। आप में से किसका किसका नाम चंद्रशेखर है? जिसके हृदय में ममता नहीं है उसके लिए क्या होगा? निर्मम। निर्मम मतलब कि ममता नहीं है। जिसका इलाज ना हो सके उसके लिए कहा असाध्य उसको कहते हैं। जिसे जीता ना जा सके उसे कहते हैं अजेय। क्या कहते हैं? अजेय। जानने की इच्छा रखने वाली जिज्ञासु या फिर रखने वाला जिज्ञासु होता है, रखने वाली, रखने वाला। जिस स्त्री का पति जीवित है उसे क्या कहा जाता है? सधवा। अभी अभी हमने पढ़ा। मर गया हो तब विधवा हो जाएगी, और पतिया मर गया हो तब पतिया तो मर ही जाएगा, मतलब पत्नी मर गई वही होता विधुर। जो क्षीण ना हो सके अच्छा उसे कहते हैं। जो सब कुछ जानता हो उसे कहते हैं सर्वज्ञ। जो हमेशा रहने वाला है उसको क्या कहते हैं? शाश्वत कहा जाता है ना, सनातन शाश्वत है। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है, आत्मा मतलब शाश्वत कहा जाता है आत्मा को भी। जिस पुरुष की पत्नी साथ नहीं है तो उसे कहा जाता है बेपत्नीक, साथ नहीं है कहीं और है। जो स्त्री सूर्य से भी न देख सके, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके, जो स्त्री सूर्य भी न देख सके वह भला क्या देखेगी? इतना बड़ा सूर्य नहीं दिखाई दे रहा है तो क्या देखेगी? तो असूर्य पश्या, जो युद्ध में स्थिर रहता है उसे कहते हैं युधिष्ठिर। युधिष्ठिर का अर्थ आज समझ लीजिए। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों उसे कहते हैं अपत, अपत या फिर अपत्र, पत, दो जो भी दे देगा। तैरने की इच्छा हो जाता है तीतीर्षा, तो यहाँ पे अपत हो गया और तैरने की इच्छा तीतीर्षा याद रखिएगा। जिससे बुलाया न गया हो वाक्य के लिए प्रयुक्त होने वाला हो जाएगा अनाहुत। मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान क्या कहा जाता है? नेपथ्य। कई बार पूछा गया। हवन में जलाने वाली लकड़ी के लिए क्या हो जाएगा? समिधा। समधि नहीं, समिधा, हवन में जलाने वाली लकड़ी। पेट की अग्नि को क्या कहते हैं? जठराग्नि। जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए मतलब कि गरीब, भिखारी कुछ नहीं है, एकदम कंगाल है, अकिंचन कहते हैं। का? अकिंचन। दिशाएँ ही जिनका वस्त्र है उन्हें क्या कहा जाता है? बताइए बेटा। दिशाएँ ही जिनका वस्त्र हो उन्हें कहा जाता है। दिशाएँ ही जिनका <laughs> वस्त्र हो उन्हें कहा जाता है दिगंबर। दिगंबर जैन मुनि का नाम आपने सुना होगा। दिगंबर लोग नंगे ही रहते हैं, महावीर को मानने वाले हैं और महावीर में ही दिगंबर और श्वेतांबर है। श्वेतांबर वाले सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, दिगंबर जैन मुनि नंगे रहते हैं। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ उसे क्या कहते हैं? कानिन। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए दी जाती है उसे कहते हैं पाथेय। आधी रात का समय को कहते हैं निशीथ। और निम्नलिखित वाक्य खंडों में एक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द स्वयं सेवक, मतलब उल्टा भी दे सकता है कि स्वयं सेवक इनमें से कौन वाक्यांशों के लिए एक शब्द, मतलब एक शब्द के लिए वाक्य चुनिए। स्वयंसेवक का कौन सा वाक्य हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा स्वयंसेवक अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयंसेवक कहलाता है। गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला हो जाएगा अंतेवासी। अंतेवासी कौन है? इसका उल्टा दे देगा तो थोड़ा सा कठिन आपको लगेगा, लेकिन फिर भी आप कर लेंगे। तो मतलब कई विकल्प दे देगा अंतेवासी में इनमें से कौन है, तो गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला। ऐसे देना तो चाहिए सीधा सीधा यही। हाथी की पीठ पर रखने रखने जाने वाला आसन के लिए शुद्ध शब्द क्या है? हौदा। हौदा उसे कहते हैं। जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जा सके उसके लिए क्या हो जाएगा? अप्रमेय। उपनिवेश से संबंधित हो जिसका, उसके लिए एक शब्द क्या होगा? औपनिवेशिक। वो सब थे ना अंग्रेजवा, अंग्रेजवा वो सब कहा जाता था औपनिवेशिक शासन। इनमें से एक के लिए प्र, प्रयोज्य शब्द है असूर्यम्पस्या, मतलब इसमें से क्या हो जाएगा? असूर्यम्पस्या, मतलब वही हम लोग देखे थे ना। <clears throat> तो इसमें आपका जो सही answer हो जाएगा वह डी हो जाएगा। और रनिवास में कड़े पद, कड़े पद रहने वाली स्त्री। ना ना ये गलत लग रहा है वैसे, इसका तो यह होना चाहिए जो सूर्य को न देख पाए, ठीक है, जो सूर्य को न देख पाए। इसके हिसाब से तो रनिवास में कड़े पर्दे रहने वाली स्त्री, कड़े पर्दे के अंदर रहने वाली स्त्री को क्या कहा जाता है? असुरमपस्या। मतलब ये भी हो जाएगा जो सूर्य को न देख सके वह भी हो जाएगा यदि देता तो। और रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री को भी असूर्यमपस्या कहते हैं। मतलब कड़े पर्दे में तो कहाँ से सूर्य को देखेगी, उसका अर्थ मतलब वहीं निकलना चाहिए। और बाकी सूर्य को न देखने वाली वह भी ऑप्शन में रहेगा, तो सबसे पहले वह लगेगा, वह नहीं रहेगा तो फिर यह रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री उसको लगा देंगे। आगे देखते हैं उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? रिक्त हो जाएगा। यह मतलब कि कठिन जब आता है तो ऐसा पूछा जाता है, तो यह याद रखिए, बहुत कम लोग इसको यह पता रहता है। उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति को रिक्त कहते हैं। गिरा हुआ के लिए एक शब्द क्या है? पतित है। पतित पे टिक लगा दीजिए। अपना उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट व्यक्ति को क्या कहा जाता है? कृतार्थ।
नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वाले वालों की सूची के लिए एक शब्द क्या है? काली सूची उसे कहा जाता है। ब्लैक लिस्ट जो नब में चलता है उसे कहते हैं खच्चर या फिर नभचर, ठीक है, खच्चर या फिर नभचर। व्याकरण की ज्ञाता के लिए खच्चर मतलब वही याद रखिएगा। व्याकरण की ज्ञाता के लिए क्या शब्द है? व्याकरण। बढ़ा चढ़ाकर कहना के लिए क्या हो जाएगा? अतिशय, कहा जाता है ना अतिशयोक्ति अलंकार। जो किए गए उपकारों को मानता है उसके लिए क्या हो जाएगा? कृतज्ञ। जो नहीं मानता है कृतघ्न। पेट की अग्नि को जठराग्नि कहते हैं। कमेंट करके बताइए जंगल में लगने वाली आग को क्या कहा जाता है और पानी में लगने वाली आग को क्या कहा जाता है। बच्चों को सुलाने के लिए किया जाने वाला गीत क्या होगा? लोरी। किसी कार्य में दूसरों के आगे बढ़ने की इच्छा अर्थ देने वाला एक शब्द क्या हो जाएगा? प्रतिस्पर्धी। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, इधर भी है, थोड़ा इधर तो चल। जो देखने में प्रिय लगता है उसे क्या कहते हैं? प्रियदर्शी, मतलब देखने में प्रिय। जिसका कोई आश्रय न हो उसे क्या कहते हैं? निराश्रय। किए हुए को मानने वाला कृतज्ञ और किए हुए को न मानने वाला। याद रखिए कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है, हम झटके में पढ़ लेते हैं, न को छोड़ देते हैं। तो किए हुए को न मानने वाला कृतज्ञ, किए हुए को मानने वाला कृतज्ञ। जिससे सबसे पहले गिनना उचित हो उसे कहते हैं अग्रगण्य। आगे देखते हैं, जिसका कोई आकार न हो उसे निराकार कहते हैं। अतिवृष्टि यानी कि जब अधिक वर्षा, अत्यधिक वर्षा होती है तो उसे अतिवृष्टि कहा जाता है। अनुमति का क्या होगा? किसी कार्य के लिए आदेश देना। अन्योन्याश्रित क्या हो जाएगा आपका? एक दूसरे पर आश्रित को कहते हैं अन्योन्याश्रित। वह सायंकालीन बेला जब पशु वन से चरकर लौटते हैं उसे कहा जाता है गोधूली। जब गाय घर लौट के आती है उसी नाम से रखा गया था गोधूली बेला। जब पशु पक्षी मतलब गाय वगैरह, भैंस, पशु, बकरी सकरी सब चर के चर के वापस आते हैं उसे क्या कहते हैं? उस बेला को क्या कहते हैं? गोधूली। जो दूसरे के सहारे जीवित रहे उसे क्या कहते हैं? बताइए। परोपजीवी। बहुत से पौधे दूसरे पौधे पे निर्भर रहते हैं, उन्हें परोपजीवी पौधा कहा जाता है। तो न न न न न न न। किसी के प्रति उदारता एवं कृपा पूर्वक किया जाने वाला व्यवहार कहलाता है आपका अनुग्रह। क्या कहलाता है? अनुग्रह। दो पर्वतों के बीच की भूमि को क्या कहा जाता है? उपत्यका का। हाँ, जिसे पार करना कठिन हो दुर्गम कहते हैं। जो शत्रु की हत्या करता है उसे क्या कहते हैं? शत्रुघ्न। जिसके आर पार देखा जा सके उसे क्या कहते हैं? पारदर्शी। न देखा जा सके अपारदर्शी। आधा आधा कुछ देखा जा सके अल्प रूप से तो अल्प पारदर्शी। हर काम को देर से करने वाला दीर्घसूत्री।
अनुशास, अनुशासनात्मक कार्रवाई की प्रक्रिया के फलस्वरूप पद से नीचे उतरना क्या कहलाता है? पदावनति, मतलब कि पद की क्या हो गई? अवनति हो गई। आयु में बड़ा व्यक्ति को क्या कहा जाता है? जेठ। और कम को कनिष्ठ, मतलब कम। जिसने देश के साथ विश्वासघात किया हो उसे देशद्रोही कहेंगे। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? आ गया ना, दावानल। क्या कहते हैं? दावानल। और पानी में लगने वाली आग को पेट में तो जठराग्नि कह दिया आपने, जठरानल या फिर जठराग्नि। अब बताइए पानी में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? पनियों में आग लगता है? हाँ। बांझ, वह स्त्री जिसकी कोई संतान ना हो, बांझ। रसास्वादन, इसमें से रसास्वादन का क्या होगा? किसी रस से भरा होना, किसी विषय में मस्त होना। हाँ, रसास्वादन का क्या होगा? रसास्वादन के लिए आपका क्या हो जाएगा? रसास्वादन के लिए हो जाएगा किसी रस का उपभोग करना। वर्णनातीत क्या हो जाएगा? उल्टा भी पूछ सकता है, वर्णन से जो परे हो उसे वर्णनातीत कहते हैं। पत्र या प्रश्नादि के उत्तर की अपेक्षा रखने वाला उत्तरापेक्षी, मतलब उत्तर की अपेक्षा रखने वाला, जिसके समान दूसरा न हो उसे अप्रतिम कहते हैं। जहाँ पहुँचा न जा सके उसे कहते हैं अगम। जो बहुत बातें करता उसे कहते हैं बहुभाषी। जो पहले कभी न हुआ उसे कहते हैं अभूतपूर्व। पहले भी आ चुका है, कई कई शब्द पहले भी आ चुके हैं। जो कहा ना जा सके उसे कहते हैं अकथनीय। समय की दृष्टि से अनुकूल को समयानुकूल कहते हैं। समय के दृष्टि के समय की दृष्टि से अनुकूल को समयानुकूल कहते हैं। जो सब कुछ जानता है उसे कहते हैं सर्वज्ञ। जिसकी गर्दन सुंदर है उसे कहते हैं सुग्रीव। जिसकी गर्दन लंबी है उसे कहते हैं सुग्रीव। लौकिक, लौकिक मतलब कि जो इस लोक की बात हो उसे लौकिक कहते हैं, जो इस लोक की बात ना हो उसे पारलौकिक कहते हैं। आखिरी कुछ क्षणों तक आपको इंतजार करना होगा, बस लास्ट ही चल रहा है। पुरुष एवं स्त्री का जोड़ा क्या कहलाता है? दंपति। विवाह वाला वहीं भी विवाह में बन गए। विधानमंडल द्वारा पारित या स्वीकृति विधि को कहते हैं अधिनियम यानी एक्ट। कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति क्या कहलाती है? नवीनीकरण। No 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 निश्चित समय के भीतर पत्र का उत्तर न प्राप्त होने की दशा में अनुबोधक के रूप में भेजा जाने वाला पत्र क्या कहलाता है? पत्र से संबंधित है तो उसे कहते हैं अनुस्मारक पत्र। अनुस्मारक पत्र को याद रखिए, निश्चित समय के भीतर पत्र का उत्तर न प्राप्त होने की दशा में फिर से अनुबोधक के रूप में भेजा जाने वाला पत्र जिसका के इंद्रियों से अनुमान न हो सके उसे क्या कहते हैं? अतीन्द्रिय। क्या कहते हैं? अतीन्द्रिय। ऐसा रोग जिसका उपचार संभव न हो, असाध्य। किसी बात को करने का निश्चय करना संकल्प। जो कानून के अनुकूल हो अवैध।
का फिर से गलत हो गए ना। <laughs> कानून के अनुकूल होगा तो वैध होगा, कानून के अनुकूल नहीं है तो अवैध। जहाँ पे न है, निगेटिव है, नहीं है, शब्दों को ध्यान से पढ़िए। एक प्रश्न करने का तरीका आपका यही है कि प्रश्न ध्यान से पढ़िए, वहीं पे आपकी कई चीज़ें जो स्लाइटली का स्लाइटली मिस्टेक जो होता है, छोटे छोटे मिस्टेक होते हैं, वह आपके दूर हो जाएंगे यदि प्रश्नों को अच्छे से पढ़ने की आदत हम डेवलप कर लेते हैं। वह स्त्री जिसका पति परदेश से आने वाला हो उसे क्या कहते हैं? आगमस्य आगम का आगमिष्यत पतिका, आगमिष्यत पतिका। जो पूजा के योग्य है उसे कहते हैं, आ, उसे कहते हैं पूज्य। जो पूजा के योग्य हो उसे कहते हैं पूज्य। जिसकी कोई, जिसका कोई शत्रु पैदा नहीं हुआ है उसे कहते हैं अजात शत्रु। पहले भी आ चुका है ना, अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु नहीं है, पैदा नहीं हुआ है। जल या फिर समुद्र में लगने वाली आग, आ ही गया आपका बड़वाग्नि। पेट की आग आ ही गया आपका, पहले दोबारा आ गया दावा नल। कौन सा नल? दावा नल तो क्या हो जाएगा? <laughs> देखिए तीन प्रकार की आगों को जरूर याद रखिए, तीन प्रकार की आगों को याद रखिए। जल और समुद्र में लगने वाली आग को कहते हैं बड़वाग्नि, पेट की आग को कहते हैं जठराग्नि और जंगल की आग को कहते हैं दावानल। विशिष्ट विशिष्ट अवसर पर विशिष्ट लोगों के समा, समक्ष दिया हुआ विद्वतापूर्ण भाषण क्या कहलाता है? अभिभाषण। किसी साहित्यिक कृति की समालोचना करने वाला क्या कहलाता है? समीक्षक। किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु को क्या कहते हैं? धाती। ठीक, धाती पे टिक नहीं लगा। आशा से बहुत अधिक, आशातीत, जिसकी आशा न की गई हो, अप्रत्याशित। तो अप्रत्याशित और आशातीत में अंतर थोड़ा सा है, याद रखिए। आशा से बहुत अधिक, आशातीत, जिसकी आशा न की गई हो, अप्रत्याशित। जो आंखों के सामने न हो, परोक्ष। जो आंखों के सामने हो, जो आंखों के सामने हो उसे प्रत्यक्ष कहते हैं, जो आंखों के सामने न हो उसे कहते हैं परोक्ष। दोनों में अंतर याद रखिए। जी, जो किए गए उपकार को मानता हो उसे कहते हैं कृतज्ञ, और जो नहीं मानता हो उसे कहते हैं कृतघ्न। जिस स्त्री का पति जीवित हो उसे कहते हैं सधवा। कितना कितना बार आया है, कितना बार आया है सधवा। फेंक कर चलाए जाने वाला हथियार अस्त्र। हाथ में लेकर चलाए ना, मतलब तलवार वगैरह जो हाथ में लेकर चलाया जाने वाला हथियार, साथ में लेकर शस्त्र। स से शस्त्र, स से साथ, तो शस्त्र जहाँ पे आएगा मतलब कि उसको लेकर चलाएंगे। और फेंक के जब मारते हैं भाला साला से तो उसे अस्त्र कहते हैं। आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए। आपने इतना समय दिया, इतना धैर्य रखा, पूरा वीडियो को देखा, जबकि बहुत ज़्यादा आपका इसमें बहुत ज़्यादा परीक्षा में आए हुए शब्द विभिन्न प्रकार के अ से, आ से, क ख ग घ अंग से जो भी शब्द थे महत्वपूर्ण हमने देखे अनेक शब्दों के लिए शब्द। फिर बहुत विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए प्रश्नों को हमने देखा, हमने कवर किया, वहीं बहुत से क्वेश्चन वहीं बार बार रिपीट होते हैं, तो उसको यदि आपने लगा लिया तो लगभग संपूर्ण रूप से कवर कर लिए अंत समय में जो हमें रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है यहाँ पे कर लेंगे। तो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए कमेंट करके। बाकी और भी वीडियो जो पार्ट है सभी उपलब्ध है, सभी देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपने वीडियो पूरा देखा, आपके धैर्य का यही परिचय है कि आप सचमुच अच्छे से पढ़ने के लिए तत्पर थे, अच्छे से अंत तक, मतलब आप सीरियस कैंडिडेट हैं, आप जानने के लिए इच्छुक थे और पूरा आपने देखा, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो।